ओम सिरीगनी सैनम दूस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत हैं दूस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन नवंबर हुरविवार के रासी फल के बारे में कि इह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करत हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आर्थिक इस्थिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली हैं और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर अथिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेस्यों की आज पूर्टी हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों साती सात समय आज आपके लिए भैतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तों आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से राहत मिलेगी आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुआत में ही अ से बहुत अधिक राहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधवुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उच चित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रती एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रवी आपको करनी पड़ सकती हैं विध्यारतियों को भी किसी कंपटिशन में नहीं पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी है दोस्तो आज भाग्ये आपके पक्ष में हैं पिछले कुछ समय से जिन का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज प्रापती हो और घरेलू विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्या होने पर उनका ख्याल आप विशेश रूप से रखें दोस्तो साथिसाथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना बरतें दिल की बजाए दिमाग से निर्नेले भविस्य की चिंता को छोड़कर वर्तमान गति विद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना आति आवशक है आज कोई पेमेंट भी आपको करनी पड़ सकती है जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सकती है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली है दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे दोस्तों साथिसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबन्दों में सात्विक्ता रखना आवश्चक है साथ साथ पती पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरण खुस नुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गति विद्यों में छोटी-छोटी परिशानिया आ सकती हैं लेकिन कठिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छ रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पेशावाले ध्यान रखें कि उच अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याएं हल होंगी नोकरी पेशाव्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तरक्की के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अंजान व्यक्ति से अचाना के घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वेवसाइक गतिविदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पेशाव्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्यक्ता है वे ध्यारतियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने बाला है साती सात कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो थकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहूने के बाद बाजार से तीन जहडू खरीद कर लाएं या दोस्तो इसके बाद आप इन तीनों जहडू को आसपास के किशीभी मंदिर में चुपचाप रख आएं और मनीमन भगवान शुरदेव का इसमरण आप करते रहें या दोस्तो साती सात जहडू रखते समय आपको एक बात का यह भी ध्यान रखना है कि जब भी आप जहडू रखें तब आपको कोई देखे ना जैस दोस्तो ऐसा करने से आपको सुब फलो की प्राप्ती होगी जो भी आपके घर में धन संबंदित परिशानियां हैं समस्त परिशानियों कांत होगा आपके घर में धन वैबब और यसमें वरद्धी होगी जैस दोस्तो आप इस सुपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुर्यदेव का सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जै शुर्यदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद